Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। यहाँ थाना सफदरगंज इलाके के दौलतपुर में जन्मे Ramsharan Verma को किसानी के लिए जाना जाता है। बता दें, ये किसान बस आठवीं पास है, उसके बाद भी लोग इसे कृषि वैज्ञानिक बुलाते हैं। आज हजारों किसान प्रदेश के बहुत से जिलों में रामशरण मॉडल पर खेती कर रहे हैं और सफल है। रामशरण ने बताया, मैं काफी निराश हो गया तो मैंने खेती करने की सोची। इसके लिए मैंने अपनी छह एकड़ की पैतृक भूमि पर केले की खेती की, लेकिन तमाम रुपए लगाने के बाद भी सिर्फ बीस हजार रुपए ही कमा सका। इससे परेशान होकर मैंने उन राज्यों का दौरा किया जहां उन्नत किसानी होती है। अलग अलग राज्यों से किसानों से मिलकर लौटने के बाद उन्नीस सौ नब्बे में हाईटेक खेती करनी शुरू की। इससे मेरी कमाई जहां छह एकड़ में केले लगाने से बीस हजार हुई थी, वहां दो लाख हो गई। जमीन पर फसल उगाने के लिए जमीन को एक महीने से पच्चीस दिन का समय देना चाहिए, जिससे जमीन को तैयार होने देना चाहिए। एक मान्यता थी कि टमाटर नासिक से ही बढ़िया आता है, लेकिन मैंने अपनी खेती से डेढ़ गुना ज्यादा टमाटर पैदा किया। नए तरीके अपनाकर और पारंपरिक खेती से हटकर आलू का उत्पादन भी रिकॉर्ड हुआ। बिजनौर से किसानी के सीख रहे दिलीप वर्मा ने कहा, मैंने इनके बारे में बहुत सुना था, खेती से फायदा नहीं होने पर इनसे मिला। खेती के मामले में ये वैज्ञानिक को फेल कर रहे हैं। आज इनके टमाटर बिहार, बंगाल, असम, महाराष्ट्र सहित देश के कोने कोने में तो जाता है। इसके अलावा लोग विदेशों में भी इसका निर्यात करते हैं। दो हज़ार पाँच में पहली बार तत्कालीन डी एम ने चावल का सबसे ज्यादा उत्पादन करने पर अवार्ड दिया था। उन्हें जगजीवन राम किसान पुरस्कार, आदर्श किसान पुरस्कार, उद्यान पंडित अवार्ड, उद्यान रत्न अवार्ड, इनोवेटिव farmer का award, best farmer award, Uttar Pradesh Gaurav Samman award और पटेल रत्ना अवार्ड विभिन्न हस्तियों द्वारा मिल चुका है। दो हज़ार बारह में एक प्रोग्राम में रामशरण को सम्मानित करते हुए पूर्व राष्ट्रपति ए पी जे अब्दुल कलाम ने उन्हें खेती का जादूगर होने की संज्ञा दी थी। पी एम मोदी ने गुजरात में बीते साल देश के प्रगतिशील किसानों का सम्मेलन बुलाया था। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के हाथों भी सम्मान प्राप्त कर चुके हैं।